Hello friends, very good evening, how are you, कैसे आप सब? मैं मोहित एक बार फिर आप सभी का आपके अपने परिवार Exampur पर हार्दिक स्वागत करता हूं। हम Exampur कलम से क्रांति की ओर। कैसे हैं दोस्तों, साथियों? एक बार जल्दी से जल्दी मिलकर सभी लोग जो है शेयर करेंगे, जुड़ेंगे और बता दीजिए एक बार कैसे हैं आप सब और कैसे रही दिवाली आपकी। और प्यारे दोस्तों देखिए, मैंने लगाया आपके लिए mock test और अभी जब तक आपका त्यौहार है तो तब तक आपका mock test चलने वाले हैं। उसके बाद हम अपना कंटिन्यू करेंगे। और प्यारे दोस्तों, इनसे हमें ये भी पता चल जाएगा कि हमारी कितनी तैयार तैयारी है और हमें किस तरीके से तैयारी करनी चाहिए। ठीक है प्यारे दोस्तों, तो मिलके एक बार शेयर करें सभी लोग और जुड़ जाइए भाई, जोर लगा के एक बार थोड़ा सा सभी शेयर करिए, अपने फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप पे डाल दीजिए वीडियो को। ठीक है, जल्दी से। और क्वेश्चन लगाता हूँ जो आपको कल होमवर्क दिया था। चलिएगा, पहला क्वेश्चन स्क्रीन पे आ रहा है, जल्दी आंसर करिएगा उसमें। चलिए तो प्यारे दोस्तों देखते हैं और चलिए तो प्यारे दोस्तों क्वेश्चन का आंसर करिए जल्दी से, जल्दी से क्वेश्चन का आंसर करिए। ठीक है, देखिए क्वेश्चन स्क्रीन पे लगा हुआ है, अब पढ़ लेते एक बार। आपने देख लिया होगा इंग्लिश हिंदी दोनों में, अगर दिक्कत आ रही है समझने में तो देखिए मैं हिंदी में थोड़ा जूम करा देता हूँ। ठीक है सर, थोड़ा हिंदी में लगा दीजिएगा। ठीक है, क्वेश्चन को हिंदी में लगवा रहा हूँ, आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। <clears throat> देखिए, एक आदमी दो हजार रुपये नहीं है, कम से कम पहले भी तो, पहले तो एक देख, एक बात समझ लीजिए कि ये दो हजार नहीं है, बीस हजार रुपया है। कितना है प्यारे दोस्तों? बीस हजार रुपया है। तो बीस हजार रुपया क्या करता है कि राशि किसी व्यक्ति ए को बीस प्रतिशत प्रति वर्ष चक्रवृद्धि ब्याज की दर से उधार देता है। ठीक है, ए उस राशि को क्या करता है, उतनी ही चक्रवृद्धि ब्याज की दर से किसी व्यक्ति बी को दे देता है, लेकिन अपना ब्याज प्रति महीने में आंकता है। कैसे? प्रति तीन महीने में आंकता है। ए को कितना लाभ होगा, यह आपसे पूछा गया। प्यारे दोस्तों देखिए, क्वेश्चन को समझने की कोशिश कीजिए कि हुआ क्या था। आपकी मूल राशि कितनी थी, जो मूलधन की बात करें तो वो बीस हजार रुपया थी। कितनी थी? बीस हजार। ये थोड़ी टाइपिंग मिस्टेक है, कोई दिक्कत नहीं है, एक जीरो और लगा लीजिए। बीस हजार रुपये की राशि थी। <clears throat> अब हुआ क्या होगा, सीन समझिए हुआ क्या, चालाकी है ये। तो आपको किसी ने बीस हजार रुपये दिए, किसके लिए? एक, एक साल के लिए बीस की दर से। तो एक साल के लिए बीस की दर से अगर पैसा मिलेगा तो चार हजार रुपये सीधे सीधे उसको दे देना था। कितने साल के बाद? एक साल के बाद। अब आपने सोचा भाई मुझे इससे कोई फायदा हुआ नहीं है, तो आप क्या करोगे, उसी धन को सेम दर से, भाई किसकी दर से, सेम दर से, बीस प्रतिशत की दर से किसी और व्यक्ति को दे दिया। सोचा भाई एक साल के बाद मैं उससे कुछ ब्याज कमा लेता हूं उस रुपए पे, और वो कैसे कमाता है, दर तो वही रखी बीस, लेकिन हर तीन महीने के बाद उसके पास जाने लगा। कितने महीने के बाद जाने लगा? हर तीन महीने के बाद में उसके पास में जाने लगा वो। तो आपके मुझे बताइए बीस रुपए तो मिलते हैं अगर एक साल में, तो हर तीन महीने के बाद वो आपको बीस देगा, कितने देगा? बारह महीने में, एक साल में कितने महीने होते हैं? बारह। बारह महीने में अगर बीस देता है तो तीन महीने में कितने देना चाहिए उसको? आपको पांच रुपए देना चाहिए। लेकिन दर वही है और ब्याज आपका चक्रवृद्धि ब्याज है, तो जो ब्याज आता रहेगा उसके ऊपर फिर से ब्याज लगता रहेगा। तो दर क्या हो जाएगी? इस तरफ तो उसने जिसने लिया था भाई, ए ने धन लिया था बीस हजार रुपये, तो बीस परसेंट की दर से जो वो चुकाने वाला था एक साल में, इसे सीआई भी वही कहते हैं, एक साल के लिए सीआई एसआई बराबर होता है, एक तरफ इधर सीआई कर लेते हैं, बस फर्क ये रहेगा यहां हर तीन महीने के लिए उसने दिया है और इधर एक साल के लिए वो किसी को चुकाने वाला है। तो बीस की दर से कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा चार हजार रुपया। कितना? चार हजार। इधर दर आपकी क्या हो जाएगी भाई, तीन महीने के लिए दर क्या हो जाएगी, पांच परसेंट। भाई पांच रुपए देगा वो, बीस नहीं देगा, ठीक है। अब चार वर्ष तक का ब्याज कितना बनेगा, अब ये देखिए, पहले तो इसका सीधे सीधे लगाइए कितना रुपए होगा, बीस हजार पे पांच की दर से कितना, बीस हजार का पांच परसेंट कितना होता है, एक हजार। तो जो मूल राशि पे पैसा मिलता रहेगा वो कितना मिलता रहेगा, एक हजार रुपए मिलेगा पहले वर्ष। पहले वर्ष मतलब पहले तीन महीने में जब वो गया होगा उससे लेने, तो कहा होगा भाई दे बीस हजार रुपए का पांच परसेंट की दर से ब्याज दे जल्दी से। वो कहेगा कि लीजिए भाई हजार रुपए ले लीजिए। फिर अगले तीन महीने में गया होगा, फिर एक हजार मिला होगा, फिर अगले तीन महीने में गया होगा, फिर एक हजार मिला होगा, फिर अगले तीन महीने में गया होगा। इस तरीके से बारह महीने तक वो उसके पास गया तो उसे हर तीन महीने में एक एक हजार रुपये ब्याज किस पे मिलता रहा, मूल राशि पे। लेकिन आपको पता है चक्रवृद्धि ब्याज में जो ब्याज मिल गया है, जो एक हजार रुपये मिल चुके हैं, वो हजार रुपये दरअसल वो लेने गया था, लेकिन हजार रुपये उसको नहीं दिए होंगे उसने, ठीक है। होता क्या है कि आप इसके बाद उसको याद दिलाने जाते हैं, भाई देखिए मेरा ब्याज एक हजार रुपये बन गया है तुम पे, ठीक है, अब आप देख लीजिए कैसे देने वाले हो। तो कहेगा भाई मैं दूंगा एक साल के बाद ही, तो कोई बात नहीं एक साल के बाद दे देना, लेकिन याद रखना हजार रुपये जो ब्याज हो गया है अगले छह महीने पे जब मैं छह महीने बाद आऊंगा तो इसका भी ब्याज देना पड़ेगा हजार रुपए का। कहने लगा चलो भाई ठीक है ऐसे कर लेते हैं। तो हजार का पांच परसेंट के हिसाब से कितना ब्याज मिलेगा? देखिए हजार का पांच परसेंट कितना होता है, पचास। तो उसके पास कितने पचास रुपए और एक्स्ट्रा हो गए होंगे। अब छह महीने तो हो गए, अब नौवें महीने जाएगा तो वो कहेगा भाई देख हजार तो तीन महीने का, अगले तीन महीने का और हजार, यानी कि छह हजार रुपये हो गए और पचास हुए थे उस पे जो हजार रुपये बना हुआ था, तो दो हजार पचास रुपये का अब ब्याज बता कितना देगा। तो कहता भाई देख दो हजार का तो कितना हो जाएगा पांच की दर से, दो हजार का पांच की दर से कितना हो जाएगा प्यारे दोस्तों, सौ रुपये। कितना हो जाएगा, सौ रुपये। अब वो कहता है भाई पचास रुपये का भी निकाल, तो पचास का पांच परसेंट कितना हो जाएगा, आप कहोगे सर टू पॉइंट फाइव, कितना हो जाएगा टू पॉइंट फाइव। अब वो सीधे जाता है उसके पास बारहवें महीने बाद, किसके बाद, बारह महीने बाद। तो जब वो बारह महीने बाद किया तो उसने कहा भाई देख तीन महीने का और तीन महीने का तीन महीने का जो हजार हजार रुपये इकट्ठा हुआ था तीन हजार तो वो हो गया, ऊपर से पचास और सौ डेढ़ सौ एक हो गया और ढाई एक हो गया। इन सभी का अब ब्याज बता मुझे कितना देगा बारह बारहवें महीने में, किस दर से, पांच की दर से। तो तीन हजार का पांच की दर से डेढ़ सौ तो कहता है सीधे हो गया भाई ले तेरा। अब पचास और सौ डेढ़ सौ, अब डेढ़ सौ पे देगा तो डेढ़ सौ पर पांच परसेंट कितना हो जाएगा, आप कहोगे sir seven point five, seven point five. और अब बचा इसका डेढ़ सौ का ये हो गया, अब इसका बचा, ठीक है, ये डेढ़ सौ का दे दिया उसने। अब ढाई का पांच परसेंट कितना होता है, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, यानी कि पॉइंट वन टू फाइव, देख लीजिएगा। तो ढाई का पांच परसेंट की दर से कितना हो जाएगा, पॉइंट वन टू फाइव, इतना ही होगा, कोई दिक्कत तो नहीं है। चलिए अब सारों को ऐड कर लीजिए। अब वो बारह महीने के बाद भाई अब लेके ही आ जाएगा, कहेगा भाई अब नहीं आऊंगा मैं तुम्हारे पास, अब तो तुम पैसा चुका ही दो। तो देखिए चार हजार रुपये तो उसे देने थे किसी को, चार हजार तो उसके पास भी कहीं ना कहीं से डायरेक्ट ही आ चुके, तो ये चार हजार चार हजार का अंतर तो खत्म हुआ। कितना उसके पास बच गया, डेढ़ सौ, पचास, दो सौ, तीन सौ, साढ़े सात और ढाई तीन सौ दस, यानी कि तीन सौ दस दशमलव एक दो पांच रुपया का उसको फायदा हो जाएगा। ये उसका लाभ है, ठीक है, ये उसका लाभ है। वो इतनी चोरी करके तीन सौ दस रुपये बचा पाया, इतना बड़ा चोर था वो, ठीक है। बात सभी को क्लियर है, यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं होगी। तीन सौ दस दशमलव एक दो पांच रुपये आपका आंसर है। अगले क्वेश्चन में चले, नेक्स्ट क्वेश्चन लगवा देते हैं, जल्दी से देख लीजिए, मैं एक बार रिपीट कर देता हूं, ठीक है, जब तक आप अगले क्वेश्चन को ट्राई करिए, जिसको समझ आ गया, जिसको नहीं आया वो दोबारा देखिए।
किसी से बीस हजार रुपये मांग के लाया बीस की दर से, एक साल में चुकाने वाला था, तो कितने देता उसको? चार हजार। उसने सोचा भाई मुझे कोई फायदा नहीं होगा, मैं क्या करता हूँ इसको बीस हजार को किसी और व्यक्ति को देता हूँ, बीस की दर से देता हूँ, लेकिन हर तीन महीने बाद काउंट करूंगा। तो हर तीन महीने बाद अगर उसके पास याद दिलाने जाएगा तो वो क्या कहेगा, भाई तीन महीने में पाँच परसेंट के हिसाब से लगेगा ना, क्योंकि एक साल में बारह महीने होते हैं, तो बारह महीने के तो बीस रुपये, तीन महीने के पाँच रुपये, तो पाँच के हिसाब से बीस हजार का एक हजार, फिर अगले साल भी एक हजार, फिर अगले साल भी एक हजार, फिर अगले साल भी एक हजार, ये मूल राशि पे। अब जो भी ब्याज आता रहेगा वो अगले महीने के लिए फिर क्या करेगा, उस पे ब्याज लेगा। तो अब जब वो छठे महीने जाएगा तो कही भाई पहले तीन महीने के जो एक हजार हो गए थे अब उसका भी निकाल पाँच परसेंट, तो पचास, फिर नौ महीने में जाएगा तो हजार हजार का फिर सौ, फिर पचास का दो पॉइंट पाँच, फिर बारह महीने के बाद तो आप इसको छिपा लीजिए, तो नौ महीने का ब्याज ये ऊपर है, इसका पाँच परसेंट अब निकालोगे तो अलग अलग निकाल लीजिए, इकट्ठा करके पाँच परसेंट उसका निकाल लीजिए, तो आपका ये बन जाएगा। डन है। अब इनको ऐड करके अंतर कर लीजिए, आपका आंसर आ जाएगा। चलिए तो यहीं तक रखते हैं, इस क्वेश्चन का तो आंसर हो गया। अब अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया है, इसका आंसर जल्दी दीजिए, ठीक है। देख लेते हैं किसका आंसर आ रहा है, बहुत बढ़िया है, ठीक है। चलिए थोड़ा पानी पी लेते हैं। आंसर आया किसी का? जल्दी से मिलकर शेयर करिए भाई, और समझ आ रहा है ना तो थम्स अप करिए। आ रहा है ना, करा है ना इस तरह का क्वेश्चन? बिल्कुल करा है। और जो टेबल मेथड है वो भी लगा सकते थे, पांच परसेंट के लिए एक बटा बीस और चार साल के लिए निकाल दो, ठीक है, उससे भी कर सकते थे, आप ट्राई कर सकते हैं। चलिए खैर इस क्वेश्चन का आंसर बन गया। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे बिखरा पड़ा हुआ है, समेटा आपने, जल्दी से आंसर दीजिए, आपका आंसर आ गया होगा, जल्दी से देख लेते हैं। देखिए क्वेश्चन में ये कहा गया, अरे वो तो बहुत आसान क्वेश्चन है, देखते ही लगा दिया होगा आपने। सात सौ मीटर लंबी रेलगाड़ी है, चलिए सात सौ मीटर लंबी तो रेलगाड़ी और चार सौ मीटर लंबा प्लेटफॉर्म, सात सौ और चार सौ टोटल कितनी लेंथ हो गई, ग्यारह सौ, ठीक है। तो प्यारे दोस्तों इस ग्यारह सौ मीटर लंबी जो ये आपकी टोटल लेंथ है, इसको बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही कोई रेलगाड़ी तय करती है तो कितना समय लेती है, ये पूछा गया। तो आसान है भाई, सात सौ तो खुद है वो, ठीक है, सात सौ प्लस चार सौ का प्लेटफॉर्म, तो ग्यारह सौ मीटर लंबी दूरी से तय करनी है, कितना समय लगा होगा बहत्तर की चाल से, तो इसको मीटर पर सेकंड में बदलेंगे तो पांच बट्टे अठारह से गुना चार बार गया, ये बीस हो गया, और ग्यारह सौ को बीस से भाग देंगे तो कितना आ जाएगा बताइए, पचपन दशमलव पाँच। ऐसा ही है क्या? नहीं नहीं, एक सौ दस का आधा पचपन हो जाएगा, ठीक है, जीरो से जीरो चल बसी, तो पचपन सेकंड आपका कहीं आंसर लिखा होगा, जल्दी देखिए कितना आएगा, 55 सेकंड। तो इसमें कुछ है नहीं, अगला क्वेश्चन लगाते हैं जल्दी से, आपने कर लिया होगा भाई। 700 की तो लंबी रैली है, 400 प्लेटफॉर्म, तो टोटल लेंथ 1100। बहुत बढ़िया, सभी का आंसर आया, थम्स अप। जल्दी से मिलके लाइक करें, समझ आ रहा है तो बताते रहिए, ठीक है। 1100 मीटर लंबी, अ, 1100 मीटर लंबाई है, जिसको बहत्तर की चाल से पार करना है तो मीटर पर सेकंड में बदलेंगे तो आपको 1100 को किससे भाग देना है, 20 से, तो कितना आएगा, 55। <coughs> चलिएगा अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। जी कितना आंसर आ रहा है? बहुत बढ़िया भाई, बहुत बढ़िया, सौ परसेंट भी आंसर दे रहे हैं और भी बच्चे आंसर कर रहे हैं, तो देख लेते हैं। दिखाई दे रहा है आप सभी को, जूम करवाने की जरूरत है तो एक बार हिंदी में लगवा देता हूँ, ठीक है, थोड़ा सा दिख जाएगा, ठीक है, आई थिंक डन है। चलिए, एक बेलन में से एक शंकु को काटा गया, बाहर निकाल लिया गया। यदि बेलन और शंकु की त्रिज्या एवं ऊंचाई एक समान हो, ठीक है, बेलन की जो त्रिज्या है और ऊंचाई है वो दोनों एक समान है, तो बेलन के बचे हुए भाग का आयतन शंकु के आयतन से कितने प्रतिशत अधिक है? ठीक है भाई, काट किसमें से रहे हैं? बेलन में से काट रहे हैं एक शंकु को, तो जाहिर सी बात है बेलन का जो आयतन होगा वो ज्यादा होगा, शंकु का कम होगा। तो प्यारे दोस्तों शंकु के आयतन से कितने प्रतिशत अधिक है ये आपसे पूछा गया। तो सबसे पहले तो बेलन का आयतन क्या होता है <clears throat> वो बताइए, बेलन का आयतन क्या होता है और फिर शंकु को इसमें से काटना है, तो सारी चीजें बराबर है। तो मैं बेलन का आयतन पूछता हूं, बेलन का आयतन, ठीक है, बेलन का आयतन, बेलन तो बहुत पढ़ते रहते हैं, ठीक है, बेलन का आयतन याद रखना पड़ेगा भाई। तो बेलन का आयतन और शंकु का आयतन, ठीक है, किसका आयतन? शंकु का आयतन। शंकु होता है आपका कोन, वॉल्यूम ऑफ कॉन और वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर, ठीक है, सिलेंडर तो मैं इतना लिख देता हूं, volume of cylinder, volume of cone. क्या होता है बेलन का आयतन? वो होता है पाई आर स्क्वायर एच, और इसका क्या होता है एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच। आपको पता है रेडियस भी सेम है, हाइट भी सेम है, तो ये दोनों कट गए, ठीक है, पाई से पाई भी कट गया। आप कहोगे सर ये तीन इधर आ गया, तो तीन में से एक भाग आपने काट लिया, तो मुझे बताइए प्यार दोस्तों भाग कितना बचा, कितना भाग शेष बच गया होगा? शंकु का एक भाग काटा है और तीन भाग था इसका, तो तीन में से एक गया, कितना भाग? दो। आप ये कहोगे सर दो भाग तो बच गया है और ये स्वयं कितना है? एक है, ये तो बचा भाग है। कैसा भाग है? बचा हुआ भाग, बचा हुआ भाग कितना भाग है? तो, तो आपसे क्वेश्चन में भी यही पूछ रहा है, आ, क्या पूछ रहा है? तो बेलन के बचे हुए भाग का, बचे हुए भाग कितना है? दो का आयतन शंकु के आयतन से, शंकु का आयतन कितना है, ये कितना अधिक है? हर चीज को किस पे निकालते हैं? सौ पे। अगर इसमें दो जीरो लगा दे प्यारे दोस्तों, यहां भी दो जीरो लगा दे और यहां भी दो जीरो लगा दे, तो मुझे बताइए तीन सौ में से सौ भाग निकाल लिया तो दो सौ बचा, तो सौ से दो सौ कितना अधिक है? सौ से दो सौ कितना अधिक है? सौ परसेंट। बस यही आंसर है। सौ से दो सौ कितना अधिक है? हंड्रेड परसेंट, यही आंसर है। डन है। चलिए बताइए कोई दिक्कत है क्या? मैं रिपीट भी करता हूं और अगला क्वेश्चन को साथ में लगवाता हूं, जल्दी से बताइएगा, ठीक है। चलिएगा, आपको बोला गया बेलन के आयतन में से आपने शंकु का आयतन निकाला, तो पहले बेलन का आयतन देखते कितना होता है, पाई आर स्क्वायर एच। शंकु का आयतन एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच। तो आपसे पूछ रहा है कि भाई जितना भी भाग बचा है वो उससे अब कितना ज्यादा रह गया है, ठीक है। तो ये तो कट जाएगा, ये सारे कॉमन है क्योंकि रेडियस भी वही है, हाइट भी, तो ये तीन ये एक, आप कहोगे सर तीन सौ और सौ, तो बाकी कितना भाग बच गया? अगर तीन सौ में से सौ निकाल लिया तो बचा दो सौ, सौ से दो सौ कितना अधिक है? हंड्रेड परसेंट अधिक है। सौ और दो सौ का अंतर सौ होता है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा, आ गया ना तो जल्दी से थम्स अप करके बताइए यस सर समझ आ रहा है, डन है। और मिलके शेयर करिए और लाइक करिए प्यार दोस्तों क्लास को, ठीक है, मिलके बढ़ाइए भाई। आपके लिए ये त्योहार में भी क्लासेस लगाई गई है, तो प्यार दोस्तों मैं चाहता हूं आप चीजों को बढ़ाए, लाइक करें, ठीक है। चलिएगा अगला क्वेश्चन स्क्रीन पे आ गया, इसका आंसर करिए।
आंसर आया आप सभी का, जल्दी बताइए तो मैं देख लेता हूं क्या आंसर बनने वाला है। क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये लगा हुआ है, पी क्यू का जो अनुपात है वो चार अनुपात तीन है। चलिए क्यू आर का अनुपात नौ अनुपात दो है, आर एस का अनुपात छह अनुपात ग्यारह है, तो पी क्यू आर एस का अनुपात होगा क्या, ये बताइए। बहुत बढ़िया, आंसर सभी के आने लगे हैं, आंसर सभी के आने लगे हैं, मैं भी देख लेता हूं, ठीक है। चलिएगा तो प्यारे दोस्तों देखिए बहुत ही सरल क्वेश्चन है, आसान है। कैसे करें, अप्रोच आपकी अलग अलग हो सकती है, कुछ पी क्यू के सामने लिख के, क्यू आर आर एस के सामने लिख के कर रहे होंगे, ठीक है, कुछ अपने तरीके से फिल करके कर रहे होंगे, दो तीन तरीके होते हैं। पर प्यारे दोस्तों दोनों ही तरीके में आप क्या करोगे, इनको चीजों को काटना पड़ेगा। P Q Q R R S करके सीधा करा, फिर ऐसे क्रॉस करा, ये करा, ये करा, <clears throat> एक वो तरीका है। एक फिल करने वाला तरीका होता है, वो भी आपको सब क्लास में मैंने बताया हुआ, ठीक है। चलिए तो इस क्वेश्चन को देखते हैं कैसे करते हैं। पी क्यू का अनुपात है चार अनुपात तीन, कितना है, चार अनुपात तीन है। चलिए क्यू और आर का जो अनुपात है वो कितना है, क्यू और आर का अनुपात है नौ अनुपात दो। चलिएगा आर और एस का अनुपात कितना है, आर और एस का अनुपात है प्यारे दोस्तों छह अनुपात ग्यारह, छह अनुपात ग्यारह। अब देखिए जिसमें कुछ काटने पीटने की जरूरत नहीं है, मैं जो तरीका आपको बताता हूं, ठीक है। क्या कॉन्सेप्ट है, अनुपात हमेशा हमें बताती है रियलिटी, क्या बताती है, वास्तविकता। एस यहां पे कितना है ग्यारह, एस और जगह कहीं मिलेगा नहीं, ठीक है। तो मुझे एक बात बताइए, चाहे तो आप इधर से शुरू हो जाइए इधर से, मैं हमेशा पीछे से शुरू होता हूं तो मेरा माइंड सेट है कि मैं पीछे से करता हूं हमेशा। ये एस ग्यारह है, आर यहां पे कितना है छह है, यहां पे आर कितना है दो है। ये आर दोनों जगह बराबर होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए बताइए। एक आर सिंगल, एक आर के बारे में बात हो रही है तो आर अलग अलग कैसे हो सकता है। यहां छह तो यहां भी छह, तो तीन की गुना करिए, यहाँ पे भी तीन की गुना। अब यहां से क्यू देखिए तीन है और यहाँ पे सत्ताईस, नौ तीन सत्ताईस, तो यहाँ किसकी गुना करिए, नौ की, तो यहाँ पे भी नौ की, बस आंसर। अब, अब आंसर मिला लीजिए, नौ चौके छत्तीस, तो देखिए P अनुपात Q अनुपात R अनुपात S कितना आ गया, छत्तीस सत्ताईस, R कितना है सत्ताईस है, और ये कितना है, अच्छा Q कितना है सत्ताईस है, R कितना है तीन दूनी छह और छह छह है, और ये ग्यारह। ऐसा कहां लिखा हुआ है देखिए, छत्तीस सत्ताईस सत्ताईस <coughs> छत्तीस सत्ताईस छह ग्यारह, आंसर होगा डी। कौन सा आंसर होगा डी। <coughs> अगला क्वेश्चन लगाइए सर। <coughs> हाँ तबीयत थोड़ी सी सही नहीं है, गले में बहुत दर्द सा है और छाती में भी थोड़ा पेन हो रखा है, तो <clears throat> खांसी की वजह से आई थिंक। ठीक है, चलिए तो आप इस क्वेश्चन का आंसर समझ गए। करना कुछ नहीं है, पीछे की साइड से चीजों को एडजस्ट करते चलिए। ग्यारह यहाँ आर छह, <clears throat> यहाँ पे भी छह होना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ छह है तो यहाँ पे तीन की गुना करिए छह हो गया, तो यहाँ तीन की करिए यहाँ भी तीन की, नौ सत्ताईस हो गया। यहाँ क्यू तीन है तो यहाँ पे सत्ताईस है, तो यहाँ नौ की करिए तो सत्ताईस सत्ताईस हो जाएगा, ये नौ तो ये भी नौ, तो छत्तीस बस आंसर। ठीक है, अब चाहे जिस तरीके से करें आप कर सकते हैं, आपको जो भी तरीका अच्छा लगे ट्राई कर लीजिएगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन स्क्रीन पे आ गया है, जल्दी आंसर करिए, जल्दी से कर लेते हैं इस क्वेश्चन को भी। एक शहर में बीस वर्ष से ज्यादा आयु वाले लोगों की संख्या बीस वर्ष से कम आयु के लोगों की संख्या का छह गुना है। ठीक है, चलिए निम्न में से शहर की जनसंख्या कौन सी हो सकती है, आंसर दीजिए जल्दी से। और जिसने लाइक नहीं किया प्लीज वो लाइक कर ले, थोड़ा मिलके शेयर कर दीजिए प्यार दोस्तों। ठीक है, मैं चाह रहा हूं आराम आराम से चले और धीरे धीरे सारी चीजें समझ में भी आ, आए आपको। देखिए क्वेश्चन की लैंग्वेज के हिसाब से काम करते हैं। शहर में बीस वर्ष से ज्यादा आयु वाले, तो एक तरफ ले लेते हैं बीस वर्ष से ज्यादा आयु वाले, ठीक है, बीस वर्ष से ज्यादा आयु वाले, अनुपात बनाते बीस वर्ष से छोटे, बीस वर्ष से छोटे, ये तो बीस वर्ष से बड़ा हो गया, तो बीस वर्ष से, ये तो बीस वर्ष से क्या हो गया छोटा, छोटा बोला तो शुरू में, बीस वर्ष से ज्यादा, बीस वर्ष से ज्यादा वाले हो गए। ठीक है, अब बीस वर्ष से कम वाले, तो बीस वर्ष से कम वाले देखिए इधर ले लेते हैं, तो जिसकी तरफ को ये मुंह खुलता है इसका मतलब है कि बस वो बड़ा है। ठीक है, <clears throat> तो बीस वर्ष से कम आयु वाले इधर आ गए और बीस वर्ष से ज्यादा वाले इधर आ गए। अनुपात क्या दिया गया, छह गुना है, बीस वर्ष से कम आयु वालों लोगों की संख्या का छह गुना है, तो यानी कि ये छह है और ये एक है। चलिए टोटल कितना हुआ, छह एक सात।
तो सात से काटिए ऑप्शन को, सात से ऑप्शन काटिए कौन सा कट रहा है, ठीक है। चलिए सात से ऑप्शन को काट के देखिए कौन सा कटता है। पहला कटता है, नहीं कटता, दूसरा नहीं कटता, चौथा नहीं कटता, तो ऑप्शन नंबर सी आ जाएगा। सात से कटने वाला ऑप्शन सतहत्तर इक्यानवे, यानी कि जनसंख्या आपकी इस तरीके से होनी चाहिए, टोटल पार्ट सात से कटना चाहिए। अगले क्वेश्चन पे चले, कुछ भी तो नहीं था क्वेश्चन के अंदर। बीस वर्ष से ज्यादा वाले, बीस वर्ष से, बीस वर्ष से कम वालों का छह गुना है, तो ये छह तो ये क्या टोटल कितना हुआ सात, यानी कि इस तरीके से जो जनसंख्या होगी वो टोटल सात भाग होगी, सात से ये पूरा कटना चाहिए, जो ऑप्शन सात से कट जाएगा वो आपका आंसर है। तो सात से एक ही ऑप्शन कट रहा है, सी आंसर है, ठीक है। ऑप्शन की हेल्प लेनी पड़ेगी क्योंकि ये क्वेश्चन चाह ही रहा है कि ऑप्शन से करे क्वेश्चन को, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं। समझ आ रहा है ना भाई, जिसको समझ आ रहा है वो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करता रहिए, बताते रहिए कि ऐसा समझ आ रहा है। एक बार हाथ बाहर निकाल के थम्स अप कर दीजिए, यस सर समझ आ रहा है, ठीक है। सर्दी में तो ना है कोई सा। चलिए दिवाली का पूरे आनंद ले रहे होंगे आप लोग, कैसे रही दिवाली एक बार बता दीजिए जल्दी से साथ साथ ही। चलिएगा, तो ये क्वेश्चन फिर स्क्रीन पे आया, ये भी आया भाई, इसको भी देखते हैं। क्वेश्चन पे क्वेश्चन, क्वेश्चन पे क्वेश्चन, लेकिन आंसर भी मिलते रहेंगे। एक आदमी अपने घर से कार्यालय तक 60 किलोमीटर की दूरी 20 किलोमीटर प्रति घंटा से जाता है। अच्छा, 60 की च-, 60 जाना है 20 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से, तो कितना समय लिया होगा? 3 घंटे। चलिएगा, वापिस आते हुए वह दफ्तर से बाजार तक, दफ्तर से बाजार तक 40 किलोमीटर की दूरी 10 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चलता है। तो 40 को 10 से भाग देंगे तो 4 घंटे होंगे। चलिए 4 घंटे वहां लिए होंगे, 3 घंटे तो उसने वहां लिए थे। चलिए देखते हैं फिर क्या चाह क्या रहा है, इच्छा क्या बन रही है इसकी। तो ये कहता है बाजार से घर तक जाएगा 30 किलोमीटर की दूरी 15 की चाल से, तो 30 की दूरी 15 की चाल से 2 घंटे और लेगा। तो भैया हो क्या गया? अच्छा औसत चाल पूछ ली भैया, औसत चाल क्या होती है, औसत चाल होती क्या है? तो आपको पता है एवरेज स्पीड, एवरेज स्पीड होती है, औसत चाल होती है प्यारे दोस्तों टोटल डिस्टेंस, कुल दूरी जितनी भी चला, रो रो कर, हंस हंस कर, जैसे भी जितनी भी चला और जितना भी टोटल टाइम उसने लिया है, total distance total time. Total distance कितनी, जब वो गया था 60 गया था, ठीक है, <coughs> लौटते टाइम बाजार तक 40 आया और फिर 40 के बाद में बाजार से घर भी आया 30, तो टोटल दूरी इतनी।
आपको पता है 60 गया था 20 की चाल से तो इतना टाइम, 40 गया 10 की चाल से इतना टाइम, और 30 गया 15 की चाल से इतना टाइम। ठीक है, आप कर सकते हैं। 60 40 100, 130 किलोमीटर टोटल चला हुआ है भैया। 3 घंटे, 4 घंटे, 7, 7 और 2 9, बस। और बता दीजिए नौ कम नौ चार, नौ चौके छत्तीस, चौदह सही चार बटे नौ आ रहा है भाई। <clears throat> भाई का चौदह सही चार बटे नौ आ रहा है, कहीं ऑप्शन में है क्या? चौदह सही चार बटे नौ, भाई ए ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, आंसर ए हो जाएगा आपका। चौदह समथिंग है ना, तो वही है चौदह दशमलव चार चार होता चला जाएगा, इतने किलोमीटर प्रति घंटा इसकी एवरेज स्पीड है। आंसर ए आएगा। तो कर लोगे भैया, आसान है। एवरेज स्पीड का मतलब होता है टोटल चली गई दूरी बटे टोटल लिया गया समय, कुल समय। तो आपने देखा दूरी टोटल 60 40 30 टुकड़ों टुकड़ों में चली, 60 20 के चाल से, 40 10 की और 30 15 की। तो टोटल समय जो लगा है, टोटल समय लगा है 9 घंटे 130 दूरी चलने में। तो आप कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन स्क्रीन पे दौड़ा हुआ आ रहा है, जल्दी से रोक दीजिए इसकी स्पीड को। ठीक है, जल्दी से अगला क्वेश्चन भी चिपका दीजिए, हंसते मुस्कुराते रहिए प्यारे दोस्तों। आंसर बता दीजिए क्या आया है आप सभी का, जल्दी से बताए भाई, आंसर जल्दी से बताए। और अच्छा लग रहा है तो समझ भी आ रहा है तो लाइक वाइक शेयर वेयर करते रहिएगा। ठीक है, लाइक करते रहिए, शेयर करते रहिए भाई, जबरदस्त भाई। एक आदमी धारा की दिशा में 36 किलोमीटर की दूरी 2 घंटे में तय करता है, बहुत बढ़िया। और धारा के विपरीत दिशा में 44 किलोमीटर की दूरी 4 घंटे में तय करता है। ओहो, धारा की विपरीत दिशा में 44 गया लेकिन 4 घंटे। पूछ रहा है धारा की गति बताइए। देखिए सबसे पहली बात तो भैया आपको पता है, जब आप धारा की दिशा में जाएंगे तो पानी भी भैया अपने हिसाब से दौड़ाएगा और हम अपने हिसाब से दौड़ ही रहे हैं। तो मुझे बताइए कितनी स्पीड हो जाएगी, बढ़ जाएगी। मैं मान लेता हूं आप जिस नौका में बैठे हुए हो, ठीक है, आप जिस भी नौका में सवार हो प्यारे दोस्तों, चलिएगा हाथ उठा के, जिस नौका में सवार है आप, वो नौका ये है। अगर मैं इस नौका की स्पीड मान लेता हूं एक्स और पानी, पानी भी इसी तरीके से बह रहा है तो वाई होगी इसकी, मान लेते हैं ये एक्स ये वाई, चलिएगा इस तरीके से हम ले लेते हैं। बोट स्ट्रीम के हिसाब से लेना चाहो तो इसको बी मान लेते हैं, बोट को बी और इसको स्ट्रीम को एस मान लेते हैं। ठीक है, अब दोनों एक ही दिशा में है अगर, तो प्यारे दोस्तों मुझे बताइए बी प्लस एस कितना हो जाएगा, बी प्लस एस दोनों की चाल 36 किलोमीटर जाती है दो घंटे में, तो दोनों की चाल ऐड हो जाएगी, ठीक है, किसमें, धारा की दिशा में। तो आप कहोगे सर 36 गया है दो घंटे में, तो एक्स बी प्लस एस कितना हो गया, 18 किलोमीटर प्रति घंटा, दोनों ऐड करा। <coughs> अब भाई अगर आप जा रहे हो पानी के विपरीत दिशा में तो पानी क्या करेगा, चल पीछे भाई, और नौका क्या करेगी, चल आगे भाई। तो नौका कब आगे जा पाएगी, जब नौका की चाल ज्यादा होगी, नहीं तो पानी भाई साहब इतना पीछे लेके जाएगा वापस नहीं आ पाएगा। तो फिर किसकी चाल ज्यादा होती है, बी की। आगे बढ़ने के लिए नाव की चाल आगे ज्यादा होनी चाहिए। अब इस पार कितना जाता है, 44 किलोमीटर जाता है, चार घंटे लेता है, तो भैया 11 किलोमीटर प्रति घंटा इसकी चाल हो गई। कितनी हो गई, 11 किलोमीटर प्रति घंटा इसकी चाल हो गई। अब निकाल लीजिए बी का मान, एस का मान, पूछा किसका गया है वो देखिए, धारा की गति निकालिए, तो धारा की गति निकलवा रहा है इसकी। तो देखिए प्यार दोस्तों, दोनों का अंतर करिए, हमेशा याद रखिए दोनों का अंतर, अगर ऐसे निकलवाए तो दोनों का अंतर बटे दो, यानी कि अगर आपसे धारा की चाल निकलवाए, अगर आपसे निकलवाए बोट की चाल तो दोनों को ऐड करे और आधा करो, तो आप देख लीजिए आपके हिसाब से आंसर क्या बन रहा है। अठारह में से ग्यारह गए, सात का आधा साढ़े तीन किलोमीटर प्रति घंटा। और अगर इसकी बात करें तो अठारह और ग्यारह उनतीस का आधा साढ़े चौदह किलोमीटर प्रति घंटा। तो बता दीजिए भैया आंसर कितना आ रहा है आपके हिसाब से। बोट का पूछा साढ़े तीन किलोमीटर प्रति घंटा किसका आएगा, आपकी धारा का साढ़े ग्यारह चौदह किलोमीटर प्रति घंटा आएगा इसका, ठीक है। तो देख लीजिए आंसर आपका कितना आ रहा है, बी आंसर आ रहा है, आंसर बी आएगा। क्लियर है, कोई दिक्कत तो नहीं है, ठीक है। तो याद रखिएगा हमेशा बोट आगे तभी बढ़ेगी जब बोट की चाल उससे ज्यादा होगी धारा से। तो प्यार दोस्तों इसमें सवार था एक बार तो भैया बोट भी उधर ही जा रही है और भाई पानी भी उधर ही जा रहा है। तो प्यार दोस्तों दोनों की चाल ऐड हो गई और 36 किलोमीटर गए तो कितना समय लिया, दो घंटे, तो कितनी चाल रही होगी 18। अब B माइनस एस यानी कि आप पानी के विपरीत दिशा में आ रही है तो चाल किसकी होगी, बी बोट की, एस से ज्यादा, तो बी माइनस एस कितनी दूरी गए थे 44, कितने घंटे लगे चार, तो 11 किलोमीटर प्रति घंटा आपकी चाल आ गई। तो दोनों को ऐड करके आधा करे तो बी आ जाएगा और दोनों का अंतर करके आधा करेगा तो एस आ जाएगा। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। सर अगला क्वेश्चन लगाइएगा, स्क्रीनशॉट लेते रहिए भाई, ठीक है। चलिए समझ आ रहा है ना, बहुत बढ़िया भाई, जय हो जय हो जय हो। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। जबरदस्त, जिंदाबाद, शानदार। चलिए एक व्यक्ति तीन हजार रुपए में कुछ संतरे खरीदता है, वह आधे संतरे दस प्रतिशत लाभ पर, वह शेष में से आधे बिना किसी लाभ के हानि के बेच देता है। शेष बचे हुए संतरे को का विक्रय मूल्य ज्ञात करे ताकि उसे कुल पर 20% का लाभ प्राप्त हुआ हो। ठीक है, कुल पे कितना हुआ हो? 20%। तो उसका विक्रय मूल्य जानना चाहता है। और खरीदे कितने भाई साहब, कुछ है, खरीदता है तीन हजार रुपए के। तो आपका आंसर क्या होगा जल्दी बताइए, जल्दी से। तो देख लेते हैं वही कैसे करें इस क्वेश्चन को। वह आधे संतरे तो दस प्रतिशत लाभ पर, वह शेष में से आधे, ठीक है, शेष में से आधे बिना किसी लाभ हानि के, और शेष बचे हुए संतरे को क्या करे, बचे हुए संतरे को का विक्रय मूल्य ज्ञात करे, शेष बचे हुए संतरों का विक्रय मूल्य ज्ञात करे ताकि उसे कुल पर बीस परसेंट का लाभ हुआ हो। चलिए, तो आपका जो आंसर बनेगा वो कितना आ रहा है, बिल्कुल बारह सौ आंसर दे रहे हैं, कुछ बच्चे बारह सौ आंसर भी करें। चलिए तो देख लेते हैं कैसे करते हैं। भाई हम मान लेते हैं कुछ इस तरह की चीजें जिनको आधा बांटे तब भी चीजें बट जाए, कोई बटे में फ्रैक्शन में चीजें ना बने। तो मैं कर लेता हूँ, टोटल मान लेता हूँ अपने हिसाब से, मान लेते हैं, माना टोटल चार ऑरेंजेस खरीदे हैं, ठीक है भाई, चार का आधा कर सकते हैं ना, दो हो गया, फिर दो में से जो आधे हैं एक बचा, फिर एक का आधा एक, ठीक है, तो आप आसानी से कर पाएंगे। तो मैं मान लेता हूँ टोटल क्वांटिटी कितनी थी, चार थी। अब इनमें से आप कर सकते हैं, वह व्यक्ति सारे के सारे संतरे खरीदता है, कुछ संतरे खरीदता है, यह आधे संतरे दस प्रतिशत लाभ पर, चार में से आधे कितने बचे, दो। अब जो आधे जो बाकी बच गया कितने बचे होंगे, दो, उन दो का भी आधा यानी कि एक। अब उन बाकी वाले का पूछ रहा है कि भाई बाकी वाले को क्या करे, ठीक है, चलिएगा, तो बाकी वाले को क्या करे। तो प्यार दोस्तों देखिए, आधे संतरे को दस प्रतिशत लाभ पर बेचा, कितने पर, टेन परसेंट प्रॉफिट। चलिए, आधे वाले को ना तो लाभ पे बेचा और ना ही उसने हानि पे, तो जीरो परसेंट का प्रॉफिट लॉस इस पे हुआ होगा। बाकी वाले एक को वो कितने पे बेच रहा है, ठीक है, कितने पे बेचे वो हमें पता करना है। तो ये विक्रय मूल्य चल रहा है आपका कितना, दस प्रतिशत लाभ पे, यानी कि एक सौ दस हो गया। इस तरीके से नहीं करना है। अब सोचिए टोटल पे प्रॉफिट कितना लेता है, टोटल पे बीस परसेंट प्रॉफिट, तो दो और एक तीन और एक चार, चारों चीजों पे एवरेज प्रॉफिट कितना होना चाहिए, बीस परसेंट। यानी कि आप ये कह सकते हैं कि यदि टोटल पे बीस परसेंट प्रॉफिट है तो बीस हमारा यहाँ भी होना चाहिए, बीस यहाँ भी होना चाहिए, बीस यहाँ पे भी होना चाहिए। डन है, कोई दिक्कत है? तो यहाँ तो पता है जीरो है, तो प्यारे दोस्तों यहाँ बीस होना चाहिए, यहाँ जीरो है, तो कितने की कमी है, आप कहोगे सर 20 की कमी है, चलिए औसत लेना सिखाया था ना। अब यहाँ पे देखिए, आप यहाँ कहेंगे यहाँ पे भी सर 20 होना चाहिए, तो यहाँ पे 10 है, तो दो जगह 10 की कमी है, यहाँ पे भी कितने की कमी है 10, तो माइनस बीस ये हो गया। तो प्यारे दोस्तों इस एक वस्तु पे क्या किया होगा भाई, हमें टोटल पे 20% प्रॉफिट लेना है। हमने यहाँ पे तो पता नहीं कितना लिया, लेकिन यहाँ पे 10 का लिया, यहाँ पे लिया ही नहीं, तो इसका मतलब इसके हिस्से का 20%, इसके हिस्से का 10%। बहुत ही यूनिक बेहतरीन तरीका बता रहा हूँ आपको। तो यहाँ 10% यानी कि माइनस बीस, तो माइनस बीस माइनस बीस यानी कि माइनस चालीस की कमी अगर इनके पास है, तो जो ये अकेला जो बेचे हुए फल है इस पे 20 का लाभ तो होगा ही। किसने का? 20 का, क्योंकि यह औसत है, 20 तो है ही, प्लस में कितना है 40, तो 20 ये 20 ये प्लस का 40 हो रहा है। तो टोटल हम ये कह सकते हैं कि भाई सीपी तो रहा होगा 100 और 40 और 20, 40 और 20 और 20, 40 और 20 60, टोटल 60% का प्रॉफिट लिया होगा इस एक वस्तु पे। तो कितने की बेची होगी ये वाली? तो 60% प्रॉफिट लेके 160 की बेची होगी। ठीक है, कितने की बेची होगी? 60 की बेची होगी। अब हम मैं बात कर लेता हूँ भाई, हमें एक बात बताइए, चार वस्तुओं का विक्रय क्रय मूल्य कितना था? चार वस्तुओं का क्रय मूल्य था 3000। ठीक है, हमने टोटल वस्तुएं जो खरीदी थी वो 3000 की खरीदी थी। तो अगर मैं एक वस्तु का जानना चाहूँ तो आप ये कहोगे सर एक वस्तु का हो जाएगा चार सत्ते अट्ठाईस, साढ़े सात सौ रुपए की एक वस्तु पड़ी होगी। ठीक है, अगर मैं रेशियो में देखूं कितनी थी टोटल, हमने चार मानी थी, तो चार में से हर एक वस्तु कितने की पड़ी होगी? साढ़े सात सौ की पड़ी होगी। डन है। तो मुझे बताइए ये एक वस्तु ली कितने की थी? साढ़े सात सौ की। ठीक है, कितना गुना हो जाएगा प्यारे दोस्तों, इसे से भाग देंगे साढ़े सात या पंद्रह बटे दो गुना कह सकते हैं, वही बताइए। <coughs> सौ से इसको भाग देंगे पंद्रह बटे दो कह सकते हैं भाई, पंद्रह सौ का आधा ही तो है साढ़े सात सौ। ठीक है, तो इसका पंद्रह बटे दो निकाल दीजिए भाई। तो देखिए दो से इसे भाग देंगे अस्सी और पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, यानी कि बारह सौ रुपये आपका आंसर आना चाहिए। कितने की बेची होगी उसने ये चीजें? बारह सौ रुपये, ये आपका आंसर है। ठीक है, जल्दी से इसका स्क्रीनशॉट लीजिए, फिर मैं आपको बताता हूँ, रिपीट करता हूँ सारा क्वेश्चन। जिसका भी आंसर आ गया था गुड है, तो किस तरीके से क्वेश्चन को किया जा सकता है आप देख सकते हैं, जल्दी से देख लीजिए और मैं इसको रिपीट भी करता हूं। ठीक है, जल्दी से ले लिया होगा स्क्रीनशॉट, तो मैं रिपीट करने जा रहा हूं। प्यारे दोस्तों देखिए क्वेश्चन में ये बोला गया था एक व्यक्ति ने तीन हजार रुपए में कुछ संतरे खरीदे। कुछ का मतलब हमें तो पता ही नहीं ना कितने कुछ, लेकिन जो टुकड़े किए कि आधे आधे संतरे दस परसेंट लाभ पर बेचेगा, उसका वह शेष बेचेगा, से, वह शेष में से आधे जितने भी शेष बच गए उसका भी आधा, वो कैसे, ना लाभ ना हानि।
फिर जो बाकी शेष बच गया उसे कितने पे बेचे भाई साहब, जो पूरे पे उसे कितना लाभ हो जाए, बीस परसेंट का सारी प्रोसेस में। तो हम ये कह सकते हैं भाई हमने अपनी तरफ से चार संतरे मान लिए, ठीक है, चार मान लिए हमने, तो चार का आधा करेंगे दो, बच गए दो, दो का आधा एक, और फिर बच गया एक। तो चार संतरों की कीमत है तीन हजार, तो एक संतरे की कीमत साढ़े सात सौ। इतना महंगा संतरा भाई साहब पता नहीं कहाँ अंबानी के घर से लेके आए थे कि, ठीक है, इतना महंगा संतरा मैंने आज तक ना देखा, ठीक है। चलिए तो ये साढ़े सात सौ का हो गया। तो प्यारे दोस्तों आपको पता है टोटल चार संतरों पे बीस परसेंट का प्रॉफिट है, तो पहले दो पे कितना है, दस परसेंट का। इसका मतलब ये है भाई सब पे बीस परसेंट का तो हुआ होगा, ये टोटल पे बीस है तो इसका मतलब इधर भी बीस होना चाहिए, यहाँ भी, यहाँ भी, एक औसत है एक तरीके से। तो आप कहोगे सर ये तो दस परसेंट ही प्रॉफिट लिया, तो दस परसेंट की कमी रही होगी दो जगह, तो माइनस बीस परसेंट की तो कमी यहाँ पे रहेगी। अगर मुझे सारा लाभ लेना हो बीस परसेंट का तो माइनस बीस परसेंट कमी यहाँ रहेगी। यहाँ पे तो पूरी पूरी बीस परसेंट की कमी है, क्योंकि ना तो लाभ लिया ना हानि, तो बीस और बीस चालीस परसेंट का नुकसान उसने अभी तक अपने कर लिया। इसके हिसाब से अगर मुझे बीस परसेंट लाभ लेना है, यानी कि इस एक वस्तु पे उसने बीस परसेंट लाभ के साथ साथ में ये चालीस भी लिया होगा, तो चालीस बीस साठ, टोटल उसने इस वस्तु को साठ परसेंट लाभ पे बेचा होगा। तो सौ की चीज एक सौ साठ पे बेचेगा। तो प्यारे दोस्तों पहले ये देख लीजिए ये एक वस्तु आई कितनी थी जिसका सीपी कितना रहा, साढ़े सात सौ, तो सौ यूनिट साढ़े सात सौ को एक सौ साठ यूनिट बारह सौ को। डन है, बेहतरीन एक अलग तरीका है, आप देख लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं, अगले क्वेश्चन का आंसर दीजिए, ठीक है। चलिए मित्रों, साथियों, दोस्तों, हंसते मुस्कुराते अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं, आंसर करिए जल्दी से। कितनी देर की, चलिए तो अगले क्वेश्चन पे जल्दी से आंसर करिए। प्यारे दोस्तों सोलह स्क्वायर का मतलब होता है दो सौ छप्पन, बिल्कुल हमें भी पता है भाई सोलह का स्क्वायर दो सौ छप्पन होता है, कोई बड़ी बात नहीं है। अब देखिए वर्गमूल निकालना है, दो सौ छप्पन के आगे दो जीरो लगी हुई है शायद से, क्वेश्चन बड़ा करिए सर मेरे लिए। चलिए तो देखते हैं, ये आगे प्लस में दो सौ छप्पन है, चलिएगा two point five six plus two point five six, चलिएगा ये प्लस में नीचे लिख देता हूँ, ठीक है, ये लिख देते हैं zero point zero two five six plus में। आप क्या करिए प्यारे दोस्तों, पहले तो ये बताइए, ये भूल जाइए कि कहीं जीरो लगी है कहीं दशमलव लगा है, सब भूल जाइए, ठीक है। आप सीधे बताइए दो सौ छप्पन का वर्गमूल कितना होता, सोलह होता कि नहीं? अगर मैं वर्गमूल करूं तो दो सौ छप्पन का वर्गमूल कितना होता है, सोलह। यहां भी सोलह होता, यहां भी सोलह होता, यहां भी सोलह होता, यहां भी सोलह होता। आप ऐसे लिख लीजिए, ठीक है, सिंपल।
दो जीरो है यानी कि सौ, सौ का वर्गमूल दस, यानी कि इसमें किसकी गुना? जीरो, यानी कि दस की गुना। ये दो सौ छप्पन तो ये तो डायरेक्ट हो गया। कितने अंकों के बाद दशमलव लगा हुआ है? इकाई ढाई, दो अंकों के बाद, तो आपको बाहर लगाना है ए अंक, एक अंक के बाद, दो के बाहर तो एक के बाहर, ठीक है, दो के अंदर तो एक के बाहर, वर्गमूल है ना, तो आधे अंकों पे दशमलव लग जाएगा। ये चार के बाद तो आप दो के बाद लगा दीजिए और ऐड कर दीजिए, एक सौ साठ, सोलह, एक सौ छिहत्तर, एक सौ सतहत्तर, एक सौ सतहत्तर दशमलव एक छह आपका, एक छह नहीं, साठ और दस छिहत्तर, ये आएगा एक सौ सतहत्तर दशमलव सात छह। क्या आंसर आ रहा है? बी या सी या डी? डी आंसर आएगा। तो आंसर क्या आएगा? टी। मैं जल्दी से रिपीट करता हूं सर, अगला क्वेश्चन लगाइएगा, जल्दी से देख लीजिए स्क्रीनशॉट लेके। क्या करना है प्यार दोस्तों, आपको पता है सोलह का वर्ग दो सौ छप्पन, यानी कि दो सौ छप्पन का वर्गमूल हमें पता है सोलह होता है। तो आप सारी जगह भूल जाइए कि यहाँ पे कहाँ दशमलव लगा है, क्या जीरो आई है, कुछ नहीं याद रखना, सीधे सोलह सोलह लगा दीजिए अपनी तरफ से। यहाँ पे सौ की गुना है दो सौ छप्पन के साथ, यानी कि सौ का वर्गमूल क्या होगा दस, तो यहाँ पे गुना कर देंगे दस की सोलह के साथ में। यहाँ दो सौ छप्पन है तो सीधे सोलह आ गया। यहाँ दो अंकों के बाद दशमलव है तो आप एक अंक के बाद लगाए, अगर दशमलव चार के बाद है तो दो, छह है तो तीन, आठ है तो चार, दस है तो पांच, बीस है तो दस, बारह है तो छह, पंद्रह है तो नहीं लगा सकते। हमेशा इवन प्लेस पे दशमलव होगा तब अंदर कर सकते हैं, नहीं तो वो आपका इम्परफेक्ट स्क्वायर रूट हो जाएगा, वो मैं सब सिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो प्यारे दोस्तों यहाँ चार अंक के बाद है तो दो अंकों के बाद लगाया और ऐड करेंगे तो आंसर है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। मिलके सभी लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें भाई साहब, ठीक है। अब अगले क्वेश्चन पे आ जाते हैं, जल्दी देखिए। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आ गया। क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे जो लगा हुआ है, देखिए आपने क्या किया, एक स्फीयर को, एक गोले को दो समान अर्धगोलों में काट दिया। एक बड़ा गोला, ठीक है, एक बड़े गोले को आपने क्या करा, दो बराबर हिस्सों में काट दिया। ये काटा और आपने ये काटा। तो प्यारे दोस्तों आपको पता है क्या पूछ रहा है, पहले तो ये देखते हैं, उसकी कुल सतह का क्षेत्रफल बताइए। भाई इसका टोटल सरफेस एरिया क्या होता है? टोटल सरफेस एरिया होता है बड़े वाले गोले का फोर पाई आर स्क्वायर, और इसका क्या होता है थ्री पाई आर स्क्वायर. भाई पाई आर स्क्वायर तो ये हो गया, और एक ऊपर का हिस्सा भी आपको दिखाई देगा, ठीक है, सतह का। जब आप काट दोगे ना तो एक आधा हिस्सा दिखाई देगा थ्री पाई, ये पाई आर स्क्वायर, तो two pi r square plus pi r square, तो प्यारे दोस्तों कितना हो जाएगा थ्री पाई आर स्क्वायर. ये थ्री पाई आर स्क्वायर और ये भी थ्री पाई आर स्क्वायर, तो ऐड, ऐड करेंगे कितना हो जाएगा, ये फोर पाई आर स्क्वायर और ये हो जाएगा सिक्स पाई आर स्क्वायर.
ठीक है, पूछ क्या रहा है, कितने प्रतिशत की वृद्धि हो जाएगी बताइए। इसके संपूर्ण पृष्ठ में कितने की वृद्धि होगी? Three pi three pi six pi r square हो गया। पाई से पाई आर, आर स्क्वायर से आर स्क्वायर खत्म। चलिएगा इसे काटिए दो अनुपात तीन, यानी कि चीजें दो से तीन हो गई, तो कितने का इंक्रीमेंट एक, किस पे, इस पे, तो ये कितना होता है, आधा कितना होता है, पचास परसेंट आंसर है। कितना हो गया, पचास परसेंट आपका आंसर। चलिए अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। सर अगला क्वेश्चन लगाइए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए जल्दी से, ठीक है। चलिएगा, तो इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा और जल्दी से अगला क्वेश्चन लगा देते हैं। मैं इसको रिपीट कर देता हूं। आपने एक गोले को दो बराबर हिस्सों में काटा, तो आधे गोले का हमेशा याद रखिए संपूर्ण पृष्ठ का क्षेत्रफल कितना होता है, उसका टोटल सरफेस एरिया होता है थ्री पाई आर स्क्वायर. तो एक थ्री पाई आर स्क्वायर, एक और three pi r square, total देखिए तो कितना हो गया सिक्स पाई आर स्क्वायर, और ये कितना था फोर पाई आर स्क्वायर, तो four pi par, four pi r square से सिक्स पाई आर स्क्वायर हो गया। अनुपात में रखिए पाई आर स्क्वायर से पाई आर स्क्वायर कट गया, छह और चार को दो अनुपात तीन में काट सकते हैं, दो से चीजें तीन, एक का इंक्रीमेंट दो के ऊपर, तो पचास परसेंट आपका आंसर है। चलिए सर दोस्तों मिलके एक बार शेयर और लाइक कर दीजिए, जिसने लाइक नहीं किया वो भी लाइक कर लीजिए। और देखिए स्क्रीन पे आपका अगला क्वेश्चन आ गया है, इस क्वेश्चन का जल्दी से आंसर करिए, मैं इसको मिटा रहा हूं, ठीक है, देखिएगा तो जल्दी से देखिए प्यार दोस्तों, ये क्वेश्चन है, ए एक काम को बारह दिन में और बी उसी काम को पंद्रह दिन में कर सकता है। चलिए पहले देख लेते हैं, ए किसी काम को बारह में, बी किसी काम को पंद्रह दिन में। भाई मुझे अच्छा लगता है टाइम एंड वर्क के क्वेश्चन कर सकता है। तो प्यारे दोस्तों ठीक है, तो कह रहा है दो बार, यदि दो बारी बारी से एक दिन काम करे और शुरुआत ए करे तो बी, तो काम को समाप्त होने में कितने दिन लगेंगे। सर, देखिए दोस्तों मैं हिंदी में क्वेश्चन को पढ़ के कर रहा हूं, इंग्लिश के हिसाब से आप देखते रहिएगा, ठीक है। अगर कहीं गलती हो तो माफी चाहते हैं, क्योंकि मैंने जस्ट क्वेश्चन टाइप करवाए हैं इंग्लिश में, ठीक है। तो आप कोई गलती हो तो चेक कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए हिंदी में, एक काम को बारह दिन में, बी उसी काम को पंद्रह दिन में करता है, यदि को बारी बारी से करे तो काम कितने दिन में समय हो समाप्त हो सकता है। तो पंद्रह बारह का एक एलसीएम लेते हैं साठ। भाई मैं ये कहता हूं कि एक आदमी बारह दिन में रोटियां खा देता है, पंद्रह दिन में खा देता है, बी टोटल रोटी बनवा लेते हैं इन दोनों के लिए, देख लेते हैं कि इसकी क्या क्षमता है, क्या है इनके अंदर। तो साठ रोटी बनवा दी, ये बारह दिन में खाता है तो पर डे कितनी खाता है, पांच, ये कितनी खाता है, चार। बड़े भुक्कड़ आदमी है भाई साहब, ठीक है, पांच ये खा रहा है, ये चार खा रहा है, आप कितने खाते हो? ठीक है, ये पांच पर डे खाता है, ये चार पर डे खाता है। तो अगर दोनों देखूं तो नौ पर डे खाएंगे कि नहीं खाएंगे? नौ प्रतिदिन खाएंगे नहीं, पांच दिन, पांच पर डे, चार पर डे, तो दो दिन में खाएंगे। ध्यान रखिएगा कितने दिन में खाएंगे, टू डेज में खा जाएंगे, क्योंकि अल्टरनेट आपने लगा दिए, अल्टरनेट। टोटल कितनी खानी है? साठ। तो मैं इसके आसपास पहुंच जाता हूं, छह बार गुना करेंगे तो चौवन रोटियां मैं देखूं तो मोटे तौर पे बारह दिन में खा चुके होंगे। कितने दिन में? बारह दिन में चौवन। अब कितनी बची है? साठ। तो अब कौन खाने आएगा भाई अगली पांच रोटियां? एक दिन में ये आ जाएगा, तो अगला एक दिन और लगा। अभी भी मुझे पता है एक रोटी बच गई, बच गई। एक रोटी चार की क्षमता से कितना और समय ले गए? आप कहोगे सर तेरह सही एक बटे चार दिन, तो यही आपका आंसर है। कहीं तेरह सही एक बटे चार दिन आपका आंसर है कहीं, बी आंसर हो जाएगा, आंसर बी हो जाएगा। प्यारे दोस्तों बात समझ में आ रही है, कौन सा आंसर आएगा? बी आंसर आएगा। तो जल्दी से एक बार देख लीजिए सर, आखिरी करेंगे। देखिए साथियों आपका टाइम पूरा हो चुका है, मैं इसको जल्दी से रिपीट करता हूं और दो तीन क्वेश्चन होमवर्क के लिए रेडी करवाता हूं। सर स्क्रीनशॉट दे दीजिएगा, मैं जल्दी से रिपीट कर देता हूं। देखिए ए बारह दिन में, बी पंद्रह दिन में, तो हम इनके लिए रोटियां बनाते हैं साठ। तो ये खाता है पांच रोटी पर डे, ये खाता है चार रोटी पर डे। अगर दोनों को लगा दे तो भाई ये पांच एक दिन में खाएगा, ये चार, तो दो दिन में कितनी रोटियां खा पाए? नौ रोटी। खानी है साठ, तो कितने दिन लगे होंगे? इस तरीके से अगर एक, एक दिन एक खाए, एक दिन एक खाए, तो हमने मोटे तौर पे देखा भाई दो दिन में तो ये नौ ही खा पाए हैं। तो अगर मैं देखूं तो नौ छिके चौवन, यानी कि बारह दिन में कितनी खा पाएंगे? चौवन। अब भाई अलग अलग कर लेते, कभी गलती हो जाए तो अगली बार चौवन के बाद में पांच रोटी खाने अगले दिन कौन आया? ए। तो तेरह दिन में कितनी खा गए? उनसठ रोटी। एक रोटी बची है और ये तो चार खा देता है भाई साहब, कितना दिन लेगा? एक का चौथाई लेगा, एक दिन का भी चौथाई हिस्सा, तो तेरह का एक चौथाई है रहा है, तेरह से एक बटे चार दिन में रोटियां खत्म हो जाएगी। चलिएगा तो प्यारे दोस्तों अगले क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट दे दिया होगा भाई ने, जल्दी से ले लीजिए, ठीक है, दे दिया सर। चलिए तो मिलते हैं प्यारे दोस्तों, बताइएगा जरूर कमेंट करके। और प्यारे दोस्तों सभी को फिर से दिवाली की हार्दिक शुभकामनाएं। और कैसा लग रहा है प्यारे दोस्तों टेस्ट, अच्छे से समझ आया, एक एक चीज अच्छे से प्यार से समझ के चल रहे हैं। प्यारे दोस्तों लगाते रहिए टेस्ट को, इससे पता चलता है कि कितनी तैयारी है, ठीक है। तो कल मिलते हैं बाकी क्वेश्चन के साथ, तो जब तक के लिए सभी हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। बाय, टेक केयर, अपना ध्यान रखिएगा। लव you all, जय हिंद, जय भारत।